नमस्कार, मैं हूं मनीष श्रीवास्तव और Aaj Ki Khabar पे आपका स्वागत है। सबसे पहले Aaj Ki Khabar की पूरी टीम अपने उन 8 शहीद पुलिसकर्मियों को नमन और भावभीनी श्रद्धांजलि देती है जिन्होंने kanpur में कुख्यात माफिया vikas dubey से खूनी संघर्ष में अपनी जान गंवाई है। आखिर कौन है ये खूंखार हत्यारा हिस्ट्री शीटर vikas dubey जिसके ऊपर 60 मुकदमे दर्ज हैं, फिर भी वो जेल की सलाखों के बाहर था। इसने kanpur में एक ऐसा जघन्य हत्याकांड अंजाम देकर पूरी योगी सरकार को हिला मारा। विकास कैसे छोटे-मोटे बदमाश से एक माफिया बन बैठा। Aaj Ki Khabar इस माफिया का पूरा कच्चा चिट्ठा खोलेगा। कैसे सियासी बेल पकड़कर ये अपराधी जराइम की दुनिया की सीढ़ियां चढ़ता चला गया। kanpur देहात में बिकरू गांव के एक साधारण किसान परिवार में जन्मे vikas dubey के माफिया बनने की कहानी भी राजनीति के अपराधीकरण की ही then है। विधायकों, सांसदों, मंत्रियों और पुलिस के बड़े-बड़े अफसरों की सरपरस्ती का ही नतीजा था जो आज vikas dubey आतंक का पर्याय बन बैठा। जमीनों पर कब्जे और मारपीट में माहिर विकास ने अपना नेटवर्क सबसे पहले kanpur देहात के शिवली, मंधना, शिवराजपुर, बिल्हौर और फिर kanpur शहर तक फैलाया। विकास के आपराधिक कैरियर की शुरुआत 1990 से हुई। सबसे पहले पिता के अपमान का बदला लेने के लिए उसने बिकरू से सटे गांव दिब्बा निवादा के चौधरियों को मारा। पूरा खेल अगड़ों की हनक जमाने का था, जिसके लिए इस ब्राह्मण बहुल इलाके में पिछड़ों की राजनीतिक हनक कम करने के लिए विकास का सहारा लिया गया था। तब विकास की मदद पूर्व विधायक नेकचंद पांडे ने की थी, जो भाजपा के थे। जैसे ही ये दरिंदा पकड़ा जाता, तत्काल सियासी लोगों के फोन घनघनाने लगते थे। बस पुलिस तत्काल छोड़ देती थी। इसी बीच बिल्हौर के पास राजन कटियार की हत्या होती है, जिसमें विकास का बहनोई राम खिलावन पांडे भी नामजद हुआ। लेकिन ये दुर्दांत अपराधी बच निकला। फिर मुकदमा ही सियासी रसूख से खत्म करा दिया गया। 1990 में ही बिकरू गांव के झुन्ना बाबा का कत्ल होता है। इलाकाई चर्चा यही थी कि इस कत्ल को vikas dubey ने ही अंजाम दिया था।
हत्या के केंद्र में 16 बीघे वो बेशकीमती जमीन थी जिस पर विकास कब्जा करना चाहता था। इस हत्याकांड की रिपोर्ट तक विकास के दबाव में वापस ले ली गई। अब विकास भाजपा नेता हरिकृष्ण श्रीवास्तव के हाथों की कठपुतली बन चुका था। हरिकृष्ण चौबेपुर से विधानसभा चुनाव लड़ते थे। विकास उनका सिपा सलार बनकर उभरा। आसपास के इलाकों में विकास के आतंक से हरिकृष्ण के पक्ष में वोट भी गिराने का धंधा शुरू कर दिया गया था। फिर क्या था, राजनीतिक रसूख ने जमीनों पर कब्जे की जंग में मानो पैनी धार ला दी। इसी बीच सांसद श्याम बिहारी मिश्रा के संपर्क में भी विकास आ चुका था। श्याम बिहारी 96 में बसपा में गए तो विकास भी बसपा का सदस्य बन बैठा। बस यहीं से कुख्यात अपराधी विकास दुबे जराइम की दुनिया का सितारा बनकर उभरा। दरअसल भाजपा उम्मीदवार संतोष शुक्ला का चुनाव संभालने वाले लल्लन से विकास का टकराव हुआ था। दरअसल 2001 में प्रदेश में भाजपा की सरकार थी और संतोष शुक्ला को दर्जा प्राप्त राज्य मंत्री बनाया गया था। संतोष शुक्ला से भी विकास की पुरानी रंजिश चली आ रही थी। कुछ भाजपा नेताओं ने उनके बीच समझौता कराने का प्रयास किया, लेकिन बात पूरी नहीं हुई। हरिकृष्ण श्रीवास्तव विजयी घोषित हुए। विजय जुलूस निकाले जाने के दौरान दोनों प्रत्याशियों के बीच गंभीर विवाद हो गया था, जिसमें विकास दुबे का नाम भी आया। उसके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज हुआ था। यहीं से विकास की भाजपा नेता संतोष शुक्ला से रंजिश शुरू हुई और इसी रंजिश के चलते 11 नवंबर 2001 को विकास ने कानपुर के थाना शिवली के अंदर घुसकर संतोष शुक्ला की गोली मारकर हत्या कर दी थी। अदालत में हत्या का मुकदमा विचाराधीन था। इस दौरान विकास द्वारा वादी और गवाहों के धमकाए जाने की शिकायतें पुलिस तक लगातार पहुंच रही थी। अदालत में हत्या का मुकदमा विचाराधीन था। इस दौरान विकास द्वारा वादी और गवाहों के धमकाए जाने की शिकायतें लगातार पुलिस तक पहुंच रही थी। अदालत में काफी लंबा ट्रायल हुआ, लेकिन साक्ष्यों के अभाव और गवाहों के मुकर जाने से विकास दुबे पर आरोप सिद्ध नहीं हो सके और उसे बरी कर दिया गया था। इसी के कुछ दिन के बाद लल्लन के भाई पर विकास ने ताबड़तोड़ गोलियां बरसाईं। इस कांड के पीछे इस माफिया और उसके भाइयों का ही हाथ था। यहीं से संघर्ष और खूनी हो चला। अपने आतंक और रसूख के बूते विकास जिला पंचायत सदस्य की कुर्सी भी हथियाने में कामयाब हो गया। तय बाजारी ठेके और जमीनों पर कब्जे ही उसका पसंदीदा शौक था।
तीन गांवों में उसने अपने घर वालों को प्रधान बनवा दिया। तत्कालीन कैबिनेट मंत्री प्रेमलता कटियार ने भी विकास जैसे अपराधी को खूब संरक्षण दिया। हालांकि उन्होंने इस बात से इंकार किया है, लेकिन प्रेमलता कटियार के बेटे को जिला पंचायत चुनाव जिताने के पीछे विकास का ही हाथ था। भाजपा की सरकार रहते विकास का बाल बांका तक नहीं हुआ, फिर बसपा सरकार आते ही विकास ने आत्मसमर्पण कर दिया। इसी से आप भाजपा नेताओं से विकास की नजदीकियों का अंदाजा लगा सकते हैं। उसका आत्मसमर्पण उसके सियासी रसूख की गवाही दे रहा था। तमाम सांसदों और विधायकों के साथ विकास दुबे जैसे दुर्दांत अपराधी का आत्मसमर्पण करना कानपुर समेत पूरे उत्तर प्रदेश में चर्चा का विषय बना था। बाद में चौबेपुर से बसपा विधायक रहे अशोक कटियार से भी विकास की करीबियां हो गईं। विकास तो खुल्लम खुल्ला यहां तक कहता था कि बसपा की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और तत्कालीन मुख्यमंत्री मायावती उससे कभी नाराज नहीं हो सकती। हालांकि बाद में उसका दिखावटी निष्कासन भी बसपा से किया गया। बसपा, भाजपा, कांग्रेस और समाजवादी पार्टी जैसी उत्तर प्रदेश की चारों प्रमुख पार्टियों के कद्दावर नेताओं से दुर्दांत अपराधी विकास दुबे की गहरी नजदीकियां रही हैं। वर्ष 2000 में कानपुर के शिवली थाना क्षेत्र स्थित ताराचंद इंटर कॉलेज के सहायक प्रबंधक सिद्धेश्वर पांडे की हत्या में भी विकास का नाम आया था। कानपुर के शिवली थाना क्षेत्र में ही वर्ष 2000 में रामबाबू यादव की हत्या के मामले में विकास पर जेल के भीतर रह के साजिश रचने का आरोप था। वर्ष 2004 में केबल व्यवसायी दिनेश दुबे की हत्या के मामले में भी विकास आरोपी है। वर्ष 2013 में भी विकास को kanpur police ने पकड़ा था, तब उस पर 50,000 का इनाम भी था। लेकिन समाजवादी पार्टी के नेताओं से गहरे संबंध होने का फायदा विकास को मिला और वो माफिया सलाखों से बाहर आ गया। एसटीएफ ने कानपुर में भाजपा के तत्कालीन दर्जा प्राप्त राज्य मंत्री संतोष शुक्ला की थाने के अंदर सनसनीखेज हत्या के आरोपी vikas dubey को 2017 में लखनऊ से गिरफ्तार भी किया था, लेकिन भाजपा नेताओं से गहरी सांठगांठ होने के चलते हिस्ट्री शीटर विकास एक बार फिर सलाखों के बाहर निकला। कानपुर में 8 पुलिसकर्मियों की हत्या की घटना के बाद हिस्ट्री शीटर vikas dubey के खौफ से जुड़े कई राज सामने आ रहे हैं। हालांकि उसके बारे में कोई कुछ खुलकर बोलने के लिए तैयार नहीं है।
लेकिन उसके खौफ का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि लोग आपसी विवाद और तमाम मामलों में प्रशासन या पुलिस से मदद मांगने के बजाय सीधे विकास दुबे के पास जाते थे। एक नामी कंपनी में कोरोना काल के दौरान हाल ही में लॉकडाउन की वजह से कई लोगों की छंटनी की गई है, लेकिन इस फैसले को लागू करने से पहले कंपनी को विकास दुबे से इजाजत लेनी पड़ी। दरअसल हुआ यूं कि कंपनी के तमाम कर्मचारी शिकायत लेकर माफिया विकास दुबे के पास पहुंचे थे। कंपनी की ओर से विकास दुबे के सामने गुहार लगाई और भरोसा दिया गया कि बाद में आप जैसा चाहेंगे वैसा ही कर लेंगे। विकास दुबे को नेताओं का संरक्षण तो मिला ही, साथ ही उसे इस बात का भी पूरी तरह से एहसास था कि सत्ता में बैठी पार्टियों से हाथ मिलाकर वो कुछ भी कर सकता है। इसलिए उत्तर प्रदेश में जिस किसी भी पार्टी की सरकार सत्ता में आई वो उसी के साथ हो लिया। साफ था कि सभी प्रमुख पार्टियों के साथ विकास दुबे की साठगांठ थी। आपने देखा किस कदर राजनैतिक संरक्षण ऐसे गुंडों को पालता है और फिर वही अपराधी सत्ताधारी दलों के गले की हड्डी बन जाते हैं। भाजपा ने जिस बदमाश विकास दुबे को 90 के दशक में आसरा दिया था, आज वही भाजपा राज में कानून व्यवस्था की धज्जियां उड़ाते हुए यूपी पुलिस के 8 जवानों को शहीद कर चुका है। फिलहाल मुझको दीजिए इजाजत और आप देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Aaj Ki Khabar. नमस्कार।